किडनी के कार्य, किडनी की जरूरत और महत्व क्या है? प्रत्येक व्यक्ति द्वारा लिए गए आहार के प्रकार और उसकी मात्रा में हर दिन परिवर्तन होता रहता है। आहार की विविधता के कारण शरीर में पानी की मात्रा, अम्लीय एवं क्षारीय पदार्थों की मात्रा में निरंतर परिवर्तन होता रहता है। आहार के पाचन के दौरान कई अनावश्यक पदार्थ शरीर में उत्पन्न हो जाते हैं। शरीर में पानी, अम्ल, क्षार तथा अन्य रसायनों एवं शरीर के अंदर उत्सर्जित होने वाले पदार्थों का संतुलन बिगड़ने या बढ़ने पर वे व्यक्ति के लिए जानलेवा हो सकता है। किडनी शरीर में अनावश्यक द्रव्यों और पदार्थों को पेशाब द्वारा दूर कर खून का शुद्धीकरण करती है और शरीर में क्षार एवं अम्ल का संतुलन कर खून में इनकी उचित मात्रा बनाए रखती है। इस तरह किडनी शरीर को स्वच्छ एवं स्वस्थ रखती है। किडनी के मुख्य कार्य क्या है? Kidney In Hindi किडनी के मुख्य कार्य निम्नलिखित हैं। एक, खून का शुद्धीकरण। किडनी निरंतर कार्यरत रहकर शरीर में बनते अनावश्यक जहरीले पदार्थों को पेशाब द्वारा बाहर निकालती है। दो, अपशिष्ट उत्पादों को निकलना। अपशिष्ट उत्पादों को हटाकर रक्त की शुद्धि करना किडनी का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। हमारे द्वारा जो भोजन लिया जाता है उसमें प्रोटीन होता है। यह प्रोटीन शरीर को आरोग्य रखने और शरीर के विकास के लिए आवश्यक है। प्रोटीन का शरीर द्वारा उपयोग किया जाता है, किंतु इस प्रक्रिया में कुछ अपशिष्ट पदार्थों का उत्पादन होता है। इन अपशिष्ट पदार्थों का संचय हमारे शरीर के अंदर जहर को बनाए रखने के समान है। हमारी किडनी रक्त से विषाक्त अपशिष्ट उत्पादों को छानकर उसे शुद्ध करती हैं। ये विषाक्त पदार्थ अंततः पेशाब से विसर्जित हो जाते हैं। क्रिएटिनिन और यूरिया दो महत्वपूर्ण अपशिष्ट उत्पाद हैं। रक्त में इनकी मात्रा का अवलोकन किडनी की कार्यक्षमता को दर्शाता है। जब दोनों किडनी खराब हो जाती हैं तो क्रिएटिनिन और यूरिया की मात्रा रक्त परीक्षण में उच्च स्तर पर पहुंच जाते हैं। तीन, शरीर में पानी का संतुलन। किडनी शरीर के लिए जरूरी पानी की मात्रा को रखते हुए अधिक जमा हुए पानी को पेशाब द्वारा बाहर निकालती है। जब किडनी खराब हो जाती हैं तो वे इस अतिरिक्त पानी को शरीर से बाहर करने की क्षमता को खो देती हैं। शरीर में अतिरिक्त पानी एकत्रित होने के कारण शरीर में सूजन हो जाती है। किडनी इन हिंदी। चार, अम्ल एवं क्षार का संतुलन। किडनी शरीर में sodium, potassium, chloride, magnesium, phosphorus, bicarbonate वगैरह की मात्रा यथावत रखने का कार्य करती है। उपरोक्त पदार्थ ही शरीर में अम्ल एवं क्षार की मात्रा के लिए जिम्मेदार होते हैं। सोडियम की मात्रा बढ़ने या घटने से दिमाग पर और पोटेशियम की मात्रा बढ़ने या कम होने से हृदय और स्नायु की गतिविधियों पर गंभीर असर पड़ सकता है। कैल्शियम और फास्फोरस को उचित रखना और उनके स्तर को सामान्य रखना हमारे शरीर में स्वस्थ हड्डियों और स्वस्थ दांतों के लिए अति आवश्यक है। पाँच, खून के दबाव पर नियंत्रण। किडनी कई हार्मोन बनाती है जैसे एंजियोटेंसिन, एल्डोस्टेरोन, प्रोस्टाग्लैंडिन इत्यादि। इन हार्मोनों की सहायता से शरीर में पानी की मात्रा, अम्लों एवं क्षारों के संतुलन को बनाए रखती है। इस संतुलन की मदद से किडनी शरीर में खून के दबाव को सामान्य बनाए रखने का कार्य करती है। किडनी की खराबी होने पर हार्मोन के उत्पादन एवं नमक और पानी के संतुलन में गड़बड़ी से उच्च रक्तचाप हो जाता है। छह, रक्तकणों के उत्पादन में सहायता। खून में उपस्थित लाल रक्तकणों का उत्पादन एरिथ्रोपोएटिन की मदद से अस्थिमज्जा बोन मैरो में होता है। एरिथ्रोपोएटिन किडनी में बनता है। किडनी के फेल होने की स्थिति में यह पदार्थ कम या बिल्कुल ही बनना बंद हो जाता है, जिससे लाल रक्तकणों का उत्पादन कम हो जाता है और खून में फीकापन आ जाता है, जिसे एनीमिया, खून की कमी का रोग कहते हैं। सात, हड्डियों की मजबूती। स्वस्थ हड्डियों को बनाए रखने के लिए किडनी विटामिन डी को सक्रिय रूप में परिवर्तित करती है, जो भोजन से कैल्शियम के अवशोषण, हड्डियों और दांतों के विकास और हड्डियों को मजबूत और स्वस्थ रखने के लिए आवश्यक होता है। किडनी में खून के शुद्धिकरण के बाद पेशाब कैसे बनता है? किडनी जरूरी पदार्थों को रखकर अनावश्यक पदार्थों को पेशाब द्वारा बाहर निकालती है। यह अनोखी, अद्भुत तथा जटिल प्रक्रिया है। आइए हम पेशाब गठन की इस जटिल और अद्भुत प्रक्रिया को समझते हैं। क्या आप जानते हैं, शरीर की दोनों किडनियों में प्रति मिनट 1200 मिलीलीटर खून स्वच्छ होने के लिए आता है, जो हृदय द्वारा शरीर में पहुंचने वाले समस्त खून के 20% के बराबर है। इस तरह 24 घंटे में अनुमानित 1700 लीटर खून का शुद्धिकरण होता है। खून को साफ करके पेशाब बनाने का कार्य करने वाले किडनी की सबसे छोटी एवं बारीक यूनिट को नेफ्रॉन कहते हैं, जो एक छन्नी की तरह होती है। प्रत्येक किडनी में 10 लाख नेफ्रॉन होते हैं। प्रत्येक नेफ्रॉन के मुख्य दो हिस्से होते हैं, पहला ग्लोमेरुलस और दूसरा ट्यूब्यूल्स। किडनी का मुख्य कार्य खून को शुद्ध करना और शरीर में पानी एवं क्षार का संतुलन करके पेशाब बनाना है। ग्लोमेरुलस एक प्रकार की छन्नी होती है। इसमें विस्पंदन की विशेषता के साथ छोटे छोटे छेद होते हैं। जल और छोटे आकार के पदार्थ आसानी से उसके माध्यम से छन जाते हैं, लेकिन बड़े आकार की लाल रक्त कोशिकाएं, सफेद रक्त कोशिकाएं, प्लेटलेट्स, प्रोटीन आदि इन छिद्रों से पारित नहीं हो सकते हैं। इसलिए इनकी कोशिकाओं को स्वस्थ लोगों की पेशाब जांच में सामान्यतः नहीं देखा जा सकता है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि ग्लोमेरुलस के नाम से जानी जाने वाली छन्नी प्रत्येक मिनट में 125 मिलीलीटर प्रवाही बनाकर प्रथम चरण में 24 घंटों में 180 लीटर पेशाब बनाती है। इस 180 लीटर पेशाब में अनावश्यक पदार्थ, क्षार और जहरीले पदार्थ भी होते हैं। साथ ही इसमें शरीर के लिए उपयोगी ग्लूकोज तथा अन्य पदार्थ भी होते हैं। ग्लोमेरुलस में बने वाला 180 लीटर पेशाब ट्यूब्यूल्स में आता है, जहां उसमें से 99% द्रव का अवशोषण रीएब्सॉर्प्शन हो जाता है। ट्यूब्यूल्स में होने वाले अवशोषण को बुद्धिपूर्वक क्यों कहा जाता है? इस अवशोषण को बुद्धिपूर्वक कहा गया है क्योंकि 180 लीटर जितनी बड़ी मात्रा में बने पेशाब में से जरूरी पदार्थ एवं पानी पुनः शरीर में वापस लिया जाता है। सिर्फ 1 से 2 लीटर पेशाब में पूरा कचरा एवं अनावश्यक क्षार बाहर निकल जाता है। इस तरह किडनी में बहुत ही जटिल विधि द्वारा की गई सफाई की प्रक्रिया के बाद बना पेशाब मूत्रवाहिनी द्वारा मूत्राशय में जाता है और मूत्रनलिका द्वारा पेशाब शरीर से बाहर निकलता है। क्या स्वस्थ किडनी वाले व्यक्ति में पेशाब की मात्रा कम या ज्यादा हो सकती है? हाँ, पेशाब की मात्रा पिए गए पानी की मात्रा तथा वातावरण के तापमान पर आधारित होती है।
अगर कोई व्यक्ति कम पानी पीता है तो सिर्फ आधा लीटर पाँच सौ मिस्टर ली जितना कम किंतु गाढ़ा पेशाब बनता है। अधिक पानी पीने पर अधिक तथा पतला पेशाब बनता है। गर्मी में अधिक पसीना आने से पेशाब की मात्रा कम हो जाती है और सर्दी की ऋतु में कम पसीना आने से पेशाब की मात्रा बढ़ जाती है। सामान्य मात्रा में पानी पीने वाले व्यक्ति का पेशाब 500 मिस्टर ली आधा लीटर से कम या 3000 मिस्टर ली तीन लीटर से अधिक बने तो यह किडनी के रोग की शुरुआत की निशानी है। पेशाब की मात्रा में अत्यंत कमी या वृद्धि किडनी के रोग का संकेत है। संतुलन। किडनी शरीर में sodium, potassium, chloride, magnesium, phosphorus, bicarbonate वगैरह की मात्रा यथावत रखने का कार्य करती है। उपरोक्त पदार्थ ही शरीर में अम्ल एवं क्षार की मात्रा के लिए जिम्मेदार होते हैं। सोडियम की मात्रा बढ़ने या घटने से दिमाग पर और पोटेशियम की मात्रा बढ़ने या कम होने से हृदय और स्नायु की गतिविधियों पर गंभीर असर पड़ सकता है। कैल्शियम और फास्फोरस को उचित रखना और उनके स्तर को सामान्य रखना हमारे शरीर में स्वस्थ हड्डियों और स्वस्थ दांतों के लिए अति आवश्यक है। पाँच। खून के दबाव पर नियंत्रण। किडनी कई हार्मोन बनाती है जैसे एंजियोटेंसिन, एल्डोस्टेरोन, प्रोस्टाग्लैंडिन इत्यादि। इन हार्मोनों की सहायता से शरीर में पानी की मात्रा, अम्लों एवं क्षारों के संतुलन को बनाए रखती है। इस संतुलन की मदद से किडनी शरीर में खून के दबाव को सामान्य बनाए रखने का कार्य करती है।